उसका दोस्तों ध्यान रहे कि आपके शरीर में कोई भी विजिबल टैटू नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके शरीर में कोई विजिबल टैटू है तो आप लोग इसमें मत जाएं, आपको निकाल दिया जाएगा। अब दोस्तों बात आती है कि इसके इंटरव्यू में कौन-कौन से कैंडिडेट को हिस्सा लेना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि आपका नुकसान ना हो, आपका पैसा ना लगे। तो दोस्तों जिन कैंडिडेट के पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट होगा उनको ऑफिसर सिक्योरिटी में थोड़ी छूट दी जाएगी। जय हिंद दोस्तों, जैसे इस साल का एक नया महीना स्टार्ट होता है आप लोगों को इंतजार होता है indigo airlines के हायरिंग कैलेंडर का। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है साल का नया महीना सितंबर स्टार्ट हो चुका है और इंडिगो की तरफ से इसका हायरिंग कैलेंडर जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंडिगो की उस भर्ती के बारे में जिसको इंडिगो ने सितंबर महीने में लॉन्च किया है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और दोस्तों हम लोग बात करते हैं इसकी चयन प्रक्रिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या फिर इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी अन्य जानकारी के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं indigo airlines द्वारा ग्राउंड स्टाफ के पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। यह AOCS department, airport operation and customer service department में वैकेंसी निकाली गई है, जो कि officer security, officer customer service और ऑफिसर रैंप, इन तीन पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें दोस्तों ऑल ओवर इंडिया से सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मतलब आप पूरे भारत में किसी भी राज्य के रहने वाले हैं, अगर आप लोग इन वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं तो आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आप चाहे एक्सपीरियंस हो या फिर फ्रेशर, मतलब अगर आप किसी एयरलाइंस में पहले से ही काम कर रहे हैं तो आपके लिए वेल एंड गुड है। अगर आप किसी एयरलाइंस में पहले से काम नहीं कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए सुनहरा मौका साबित हो सकता है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो वैकेंसी निकाली गई है या indigo airlines द्वारा निकाली गई है या indigo airlines के डायरेक्ट पेरोल पर वैकेंसी निकाली गई है, या कोई थर्ड पार्टी जॉब नहीं है, ना ही ये कॉन्ट्रैक्ट बेस में जॉब है। इसमें दोस्तों अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो आपको वो सारी सुविधाएं मिलेंगी जो एक इंडिगो कर्मचारी को मिलती है, जैसे फ्लाइट टिकट, मेडिकल और उसके बाद अन्य कंपनी बेनिफिट जैसे बोनस हो गया या फिर और भी जो भी इनकी फैसिलिटीज वगैरह है वो सारी आपको इसमें मिलेंगी। इसलिए दोस्तों ये बहुत अच्छी जॉब है, अगर आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप लोग इस वैकेंसी में एक बार ट्राई जरूर करना। अब मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ इसमें जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं इसमें एज का क्राइटेरिया क्या रखा गया है। तो दोस्तों इसमें एज क्राइटेरिया 18 से 27 साल रखा गया है, मतलब इसमें 18 से 27 साल के सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, आप चाहे मेल हो या फिर फीमेल हो। दोस्तों इसके साथ ही मैं आपको बता दूं इसमें जैसे कि आरक्षण के अनुसार अन्य जो गवर्नमेंट नौकरी आती है उसमें छूट मिलती है, तो इसमें आपको छूट नहीं मिलेगी। आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, चाहे जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, अगर आपकी एज 18 से 27 साल के बीच में है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं और आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों मोड ऑफ एप्लीकेशन की, कि जो लोग इसके इंटरव्यू में हिस्सा लेना चाहते हैं उनको अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं अभी indigo airlines की साइट में थोड़ा प्रॉब्लम चल रही है, इसलिए उनकी साइट अभी चल नहीं रही है, तो अभी ऑनलाइन अभी माध्यम उनका बंद है, तो आप लोग सिर्फ और सिर्फ इसमें ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको वेन्यू के दिन, मतलब आप जिस भी airport में जाना चाहते हैं उसके इंटरव्यू के दिन आप वहां पे पहुंच जाइए और सुबह आप लोग वहां पर जाकर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद आपको वहां पे एक टोकन मिलेगा और टोकन के माध्यम से आप लोग वहां पर इंटरव्यू में हिस्सा ले सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो इंटरव्यू है वॉक इन इंटरव्यू है। वॉक इन इंटरव्यू का मतलब ये होता है इसमें आपको पहले से कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। आप सेम डे जाइए अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर, अपना रजिस्ट्रेशन कीजिए, टोकन लीजिए और उसके बाद आप लोग इंटरव्यू में हिस्सा ले सकते हैं। तो आप लोग इस, इस तरीके से इसके इंटरव्यू में हिस्सा ले सकते हैं। अब दोस्तों वीडियो में आगे मैं आपको बता दूं कि आज जो ये वीडियो बना रहा हूं इसमें कौन कौन से एयरपोर्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इंदौर एयरपोर्ट, उसके बाद पोर्ट ब्लेयर, बेंगलोर, मुंबई, कोलकाता, फिर से बेंगलोर, अहमदाबाद और फाइनली फिर से मुंबई। तो दोस्तों इतने एयरपोर्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। आपको मैं बता देता हूँ डेट वाइज, मतलब कौन कौन सी डेट में कौन कौन से एयरपोर्ट के लिए इंटरव्यू है। तो जो लोग इंदौर जाना चाहते हैं दोस्तों उनका इंटरव्यू 8 सितंबर को है। उसका जो पोर्ट ब्लेयर को जाना चाहते हैं उनका इंटरव्यू 8 सितंबर को है। जो लोग बेंगलोर जाना चाहते हैं उनका इंटरव्यू 13 सितंबर को है। और जो मुंबई जाना चाहते हैं उनका इंटरव्यू 14 सितंबर को है। उसका जो कोलकाता जाना चाहते हैं उनका 21 सितंबर को, बेंगलोर वालों को फिर से 23 सितंबर को, उसके बाद अहमदाबाद में 26 तारीख को है। उसका जो बॉम्बे में फिर से अटेंड करना चाहते हैं तो 28 तारीख को वो फिर से बॉम्बे में जाकर इंटरव्यू दे सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि ये जो इंटरव्यू की डेट है, इनका इंटरव्यू होगा कहाँ पर, कौन कौन सी जगह है जहाँ पर इनका इंटरव्यू होगा। तो दोस्तों आप लोग उसके लिए लिस्ट देख सकते हैं जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है। आप लोग इस लिस्ट को मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाकर डाउनलोड कर लीजिए। उस लिस्ट में दोस्तों इस इंटरव्यू का स्थान, डेट, टाइमिंग सब कुछ मेंशन है। तो आप लोग एक बार लिस्ट को अच्छी तरीके से देख लें और समझ लें। उसके बाद अगर आपको लगे कि मुझे इस इंटरव्यू में जाना चाहिए तभी आप लोग उस इंटरव्यू में हिस्सा लेने के लिए सोचें। तो दोस्तों ध्यान रहे कि जिस दिन इंटरव्यू है उस दिन आपका रजिस्ट्रेशन टाइमिंग 9 बजे से सुबह 11 बजे तक रहेगा। मतलब आप 9 बजे से 11 बजे तक अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। उसके बाद आपका इंटरव्यू सुबह 10 बजे से शाम को 6 बजे तक स्टार्ट हो जाएगा या फिर और भी लेट हो सकता है। जो कैंडिडेट लास्ट की स्टेज तक पहुंचेंगे, मतलब फाइनली जो सिलेक्शन लास्ट तक जिनका होगा, थोड़ा और लेट हो सकता है। और दोस्तों मैं बता दूं वॉक इन इंटरव्यू है, इसमें दोस्तों आपका कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा, ना ही आपको कोई फिजिकल परीक्षा होगी। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में दोस्तों 3-4 राउंड होते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला राउंड होगा आपका जीडी, ग्रुप डिस्कशन जिसको हम लोग बोलते हैं। उसका दोस्तों दूसरा आपका होगा पर्सनल इंटरव्यू, ठीक है। उसके बाद आपका एचआर राउंड और उसके बाद लास्ट में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। दोस्तों 4 राउंड आपके टोटल इंटरव्यू में होंगे। जो लोग क्लियर करेंगे फाइनली वो लोग इनमें से किसी एक पोजीशन के लिए सिलेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों बात करता हूँ कि वॉक इन इंटरव्यू के दिन आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपने साथ में लेकर जाने हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपके पास एक अपडेटेड रिज्यूम होना चाहिए, मतलब जिसमें आपका सारा बायोडाटा होना चाहिए आपके बारे में, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, या फिर आप लोग पहले से कहीं काम कर रहे हैं तो वो सारी चीजें उस रिज्यूम में मेंशन होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपके ऑल एजुकेशन सर्टिफिकेट, मतलब हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजुएशन के मार्कशीट और सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए। उसके बाद दोस्तों जो है PAN card, Aadhaar card, passport दोस्तों ऑप्शनल है। अगर आपके पास पासपोर्ट है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अगर आपको सिलेक्शन होता है तो आपको 10 से 15 दिन का टाइम मिल जाएगा, तो आप लोग पासपोर्ट या फिर पुलिस वेरिफिकेशन बनाकर उनको दे सकते हैं। उसका दोस्तों जो लोग एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं, जो लोग पहले से किसी एयरलाइंस में काम कर रहे हैं, तो उनके पास दोस्तों एनओसी होनी चाहिए। जो पहले एम्प्लॉयर में काम कर रहे हैं उसका एनओसी होना चाहिए, प्लस तीन महीने की सैलरी स्लिप भी उनको लगेगी। ये दोस्तों सिर्फ और सिर्फ एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए, फ्रेशर कैंडिडेट के लिए लागू नहीं होता है। उसका दोस्तों आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट मतलब आपका जाति प्रमाण पत्र, उसके बाद आपका डोमोसाइल मतलब निवास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। अब दोस्तों फाइनली आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आते रहते हैं कि आप वैकेंसी तो बता दिया मगर आप लोग इसकी सैलरी के बारे में कभी नहीं बताते। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो एयरपोर्ट में डेजिग्नेशन दी गई है ऑफिसर सिक्योरिटी, कस्टमर सर्विस और रैंप, ये सबसे शुरुआती पोजीशन है, इसलिए दोस्तों इसमें पेमेंट थोड़ी कम है। 18 से बीस हजार तक आपको इसमें सैलरी मिलेगी। अब 18 से 20 क्यों दोस्तों, 18 से 20 मैंने इसलिए बताया कि अगर आपका सिलेक्शन ए कैटेगरी के स्टेशन में होता है तो वहां पे आपको बीस हजार मिलेंगे, अगर आपका सिलेक्शन बी या सी कैटेगरी में होता है तो वहां पे फिर आपकी पेमेंट कम हो जाएगी। ए बी का मतलब ऐसा होगा जैसे दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर ये बड़े एयरपोर्ट है तो इनको दोस्तों ए कैटेगरी में रखा जाता है। और जैसे बरेली हो गया, गोरखपुर हो गया, उसके बाद इलाहाबाद हो गया, ये छोटे छोटे एयरपोर्ट है तो सी कैटेगरी में आते हैं, तो यहाँ पे पेमेंट आपकी कम होती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसमें जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं, जो इसके इंटरव्यू में हिस्सा लेना चाहते हैं, इसमें आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी होनी चाहिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसमें ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। मतलब अगर आप ग्रेजुएशन में अपेयरिंग हैं, आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आप एलिजिबल नहीं है। अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है, आपके पास आपका सर्टिफिकेट मतलब आपका सनद आपके हाथ में, तो ही आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं और आप लोग इस वैकेंसी में हिस्सा ले सकते हैं। अपेयरिंग कैंडिडेट इसमें हिस्सा नहीं ले सकते हैं। दोस्तों आपने ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम से किया हो, बीए, बीएससी, बीटेक, बीकॉम, किसी भी उससे हो, आप इसमें एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं, बट आपका कंप्लीट होना चाहिए। उसका दोस्तों आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, इसमें फैसिलिटी आपको ईएसआई मिलेगी, पीएफ मिलेगा, फ्लाइट टिकट मिलेंगे और अदर कंपनी बेनिफिट जैसे बोनस वगैरह आदि सारी सुविधाएं मिलेंगी। और दोस्तों इसमें बात करते हैं प्रायोरिटी की, इसमें प्रायोरिटी कौन से कैंडिडेट को दी जाएगी। तो दोस्तों जिन कैंडिडेट के पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट होगा उनको ऑफिसर सिक्योरिटी में थोड़ी छूट दी जाएगी, अलबत्ता उनको पहले अपना पर्सनल इंटरव्यू क्लियर करना पड़ेगा, उसके बाद ही दोस्तों उनको प्रायोरिटी दी जाएगी। उसके बाद दोस्तों जिन्होंने बारहवीं साइंस साइड से पास किया है उनको ऑफिसर रैंप के लिए थोड़ी प्रायोरिटी दी जाएगी। अब दोस्तों बात आती है कि इसके इंटरव्यू में कौन कौन से कैंडिडेट को हिस्सा लेना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि आपका नुकसान ना हो, आपका पैसा ना लगे, इसलिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि आपका अगर कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छा है, अगर आपको इंग्लिश अच्छी तरीके से आती है, आप उसको बोल लेते हैं और समझ सकते हैं, तभी आप लोग इसके इंटरव्यू में हिस्सा लेने के लिए सोचें, अदरवाइज आप लोग मत जाएं, आपका समय और पैसा दोनों बर्बाद होंगे। और उसके साथ साथ दोस्तों ध्यान रखना कि आप लोग किसी दलाल के चक्कर में ना पड़े, अपने आईक्यू का इस्तेमाल करें, अपने दोस्तों कम्युनिकेशन स्किल्स पर भरोसा रखें, उसके बाद आप लोग इसके इंटरव्यू में हिस्सा ले सकते हैं। अगर आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा है तो आपका सिलेक्शन में हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। उसका दोस्तों ध्यान रहे कि आपके शरीर में कोई भी विजिबल टैटू नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके शरीर में कोई विजिबल टैटू है तो आप लोग इसमें मत जाएं, आपको निकाल दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी जानकारी indigo airlines के रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि सितंबर महीने में निकाला गया है। तो आशा करता हूं आप लोगों को सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट्स है आप नीचे कमेंट करें, मैं आपके हर एक कमेंट का जवाब जरूर दूंगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।